नमस्कार दोस्तों, NEWS LIFE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ खुशबू सिंह। और वामिस सॉफ्टवेयर से जल संसाधन विभाग की जो समस्या है वो अब कम हो सकती है। मानसून सत्र शुरू हो चुका है और इसी के चलते बिहार में बाढ़ की भी खबरें काफ़ी क्षेत्रों से आ रही हैं, यानी कि बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसी के चलते ये जो वामिस सॉफ्टवेयर है ये आगे चल के शायद बाढ़ की स्थिति को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है, क्योंकि इससे इसका एक ऐप भी बनाया गया है जिससे सारी डिटेल्स दरअसल ऐप पे अपलोड की जाएँगी और ये जल संसाधन विभाग को एक तरीके से मदद कर सकता है इस स्थिति में। खास तौर पे जब मानसून सत्र आ गया है, इस स्थिति में एक जुलाई से इसको लागू किया जाएगा। क्या कुछ इसकी डिटेल्स हैं वो आपको बता देते हैं। वामिस सॉफ्टवेयर के साथ साथ वामिस ऐप भी तैयार किया गया है, जिसमें जल संसाधन विभाग के राज्य भर के अभियंता एवं कर्मी कर्मी अपने क्षेत्र की योजनाओं से संबंधित रियल टाइम अपडेट अपलोड करेंगे। वामिस एक आधुनिक सॉफ्टवेयर है जो एक विशिष्ट निर्माण परियोजना कार्य के पूरे जीवन चक्र को स्थापना से लेकर अंतिम समापन तक शामिल करता है और इसमें प्रशासनिक अनुमोदन, तकनीकी प्रबंधी और ई मैप बुक, ईएमबी बिलिंग, सर्वेक्षण आदि जैसे कार्य शामिल हैं। बिहार में मानसून का प्रवेश हो चुका है और बिहार के कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात सामने आने लगे हैं। इसे देखते हुए जल संसाधन विभाग की पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। इसी क्रम में विभाग के अधिकारी और अभियंता से जुड़े कार्य और योजनाओं से संबंधित रियल टाइम अपलोड को लेकर महत्वपूर्ण फैसला जल संसाधन विभाग की ओर से लिया गया है। दरअसल जल संसाधन विभाग ने विभागीय कार्यों और खाता के प्रबंधक के लिए 1 जुलाई 2022 से एक नई सूचना प्रणाली वामिस यानी कि वामिस work and accounts management information system को अपनाने का फैसला किया है। जहाँ एक तरफ बिहार में जब मानसून सत्र आता है तो बहुत सारे क्षेत्र ऐसे होते हैं, जिले ऐसे होते हैं जहां पे बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इसको लेकर जो है प्रशासन पूरी तरीके से इस बार कड़े कदम उठाने वाला है ताकि लोगों को कम से कम दिक्कत हो और इसीलिए वामिस सॉफ्टवेयर 1 जुलाई से अप्लाई किया जाएगा, जहां पे पूरे अकाउंट्स मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन का पूरा जो भी लेखा जोखा है वो इस ऐप के थ्रू मेंटेन किया जाएगा, जिसके तहत बहुत मदद लोगों को मिल सकती है और इसीलिए 1 जुलाई से इसको लागू किया जा रहा है। इसकी मदद से जो सारा जो सारी सिचुएशन है उसको संभालने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि मानसून सत्र शुरू हो चुका है और इसी के चलते ये जो ऐप है इसको जल्द से जल्द बनाया गया है और इसके तहत सारी इंफॉर्मेशन इस ऐप पर अब अपलोड की जाएगी। ये प्रशासनिक बाढ़ के समय बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इसकी ज़रूरत क्यों है यह इससे ही समझ समझाया जा सकता है कि प्रशासनिक प्रशासन के पहले दिन वीडियो मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, कटिहार और गोपालगंज जाने के अभियंता व कर्मियों को कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक साथ जोड़ा गया है। इसमें बाढ़ नियंत्रण एवं जल निकासी के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं या किया जाना है, इससे देखते हुए इन्हें प्रशिक्षण के जरिए जानकारी दी गई है। प्रशिक्षण कार्यक्रम के दौरान जल संसाधन विभाग और सीडैक के तकनीकी विशेषज्ञों ने वामिस सॉफ्टवेयर की पूरी जानकारी देते हुए बताया कि यह सॉफ्टवेयर क्यों इतना महत्वपूर्ण है, इसके माध्यम से कैसे फील्ड से मिली सूचनाओं को अपलोड किया जाता है और मुख्यालय में उसकी मॉनिटरिंग कैसे की जाती है, इसकी पूरी प्रक्रिया को विस्तार से समझाया गया है। यानी कि ये जो सॉफ्टवेयर है ये फील्ड की नॉलेज देता है और फील्ड की नॉलेज को आप एक ऐप पर, एक वेबसाइट पर अपलोड करते हैं जहां से उसकी पूरी मॉनिटरिंग की जाती है। यानी कि अगर आप ऑफिस में बैठे हुए हैं या आप मॉनिटरिंग कर रहे हैं तो फील्ड पर कुछ लोग होंगे जो सारी चीजें अपलोड एक वेबसाइट पे कर देंगे तो लोगों को पता चल पाएगा कि दरअसल स्थिति कैसी है, किस तरीके की है, इसको किस तरीके से टैकल किए जाना चाहिए, क्या कुछ कदम उठाने उठाए जाएंगे उस स्थिति को काबू में लाने के लिए। ये सारी चीजें इस ऐप के जरिए हो पाएंगी और इसीलिए इसका महत्व मानसून सत्र में ज्यादा माना जा रहा है। वामिस सॉफ्टवेयर के साथ साथ वामिस ऐप भी तैयार किया गया है जिसमें जल संसाधन विभाग के राज्य भर के अभियंता एवं कर्मी अपने क्षेत्र की योजनाओं से संबंधित रियल टाइम अपडेट अपलोड करेंगे। वामिस एक आधुनिक सॉफ्टवेयर है जो एक विशिष्ट निर्माण परियोजना कार्य के पूरे जीवन चक्र को स्थापना से लेकर अंतिम समापन तक शामिल करता है और इसमें प्रशासनिक अनुमोदन, तकनीकी प्रबंधक, ई मैप बुक, ईएमबी, बिलिंग, सर्वेक्षण आदि जैसे कार्य शामिल हैं। इस नए सॉफ्टवेयर के विभाग की योजनाओं की मॉनिटरिंग आसान हो जाएगी। साथ ही payment bill generation, audition report को ऑनलाइन देखा एवं संरक्षित किया जा सकता है। यानी कि इससे बहुत सारी चीजों में लाभ मिल सकता है। लोग ऑनलाइन देख सकते हैं क्या चल रहा है, बिलिंग से लेकर आप ऑनलाइन सारी चीजें मेंटेन कर सकते हैं। एक ऐप तैयार किया गया है जिसपे आप अपलोड कर सकते हैं क्या स्थिति है क्या नहीं है। उसके साथ साथ उसकी मॉनिटरिंग जो है वो प्रशासन करेगा और इससे जो बाढ़ की स्थिति है उसमें कुछ हद तक नियंत्रण यानी कि काबू पाया जा सकता है, ये लोग मान रहे हैं। और ऐसे मौके पर इस सॉफ्टवेयर का आना बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। तो हाल फिलहाल आपकी राय क्या है इस खबर पे आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और तमाम ऐसी बड़ी खबरों के लिए आप NEWS LIFE के साथ बने रहिए। नमस्कार।